केजी एफ वाली बहू नेर्मला जी के बेटे सुमित की शादी नव्या के साथ हो गए और नेर्मला जी बहुत खुश थी क्योंकि बहुरानी दिखने में बहुत खुशुरत थी और नीचर भी अच्छा था नेर्मला जी का बहुत अच्छे से खयाल रगती थी कभी किसे से जगडा नहीं करती थी लेकिन निर्मलाजी की बहुम में कुछ तो अनुखा था और वो ये था कि KGF मूवी देखने के बाद KGF मूवी के हिरो की बहुत बड़ी फैन मन ले थी और बस हार वक्त उसे ही कौपि करने की कोशिश करती रहती बस एक यही आदत की वज़े से निर्मला जी को कभी-कभी उस पर गुस्सा आ जाता बागी सब कुछ ठीक था सुमेद बेटा, तुम नव्या को समझाने की कोशिश क्यों नहीं करते अरे बार-बार KGF के हिरो की तरह भेज बतल कर घूमती रहती है कॉलोनी में जब देख देख कर हसते है क्या करू मुमी, मैंने उसे कई बार कहा कि बहू हो बहू की तरह रहा करो लेकिन उसके सर पर तो KGF का भूत सवार है, किसी की सुनती है नहीं ठीक है बेटा, तो आफिस जा, मैं एक बार और उससे बात करने की कोशिश करती हूँ थोड़ी तेर की बाद नविया अपनी कमरे से निकल कर पहार आती है अरे बहू, यह क्या, तुम फिर से KGF की एक्टर बन गई? ममी जी आपको पता है ना, मैं उसकी पोस्नालिजी से बहुत इंप्रस्ट हूँ और मेरी फेवरिट मुवी है यह, जानती हैं, मैंने ते सारे डायलोग्स भी रट कर रख लियें अरे बिटा, लेकिन थोड़ा बहुत समाज की भी तो परवाकरनी पड़ती है न तुम इस तरह घूंती हो, सब लोग क्या सोचते होंगे, थोड़ा तो डरा करो ममी जी डर होना चाहिए और दिल में होना चाहिए, वो अब उनके नहीं सामने वाले के दिल में होना चाहिए आरे यह, तुम फिर से KGF के डायलोग्स मानने लगी, आरे पता नहीं कब समझोगी डोन्ट वरी ममी जी, मैं अभी आपके लिए गर्मागरम काफी बनागर लाती हो, उसके बाद आपके सारी टेंशिन रफुचकर हो जाएगी, कुछ दिनों के बाद नव्या, नव्या कहा हो तुम? मैं यहा हूँ अरे क्यों इस तरह KGF का हीरो बनकर घुम रही हो, तब भी तो मेरी बीवी बनकर रहलिया करो चुणो ना सुमित, अच्छे बताओ, मुझे आवाज किसली दे रहे थी? क्या बताओ यार, मेरे बॉस ने मुझे इतना काम दे दिया ना, पूरी तरह से परिशान हो या आज कर बहुत काम रहता, हग जोता हूं मा, जानता है बेटा, जब तु छोटा था ना, तो मैं आफिस और तुझे संभालने का सारा काम करती थी, तब मुझे भी असा ही लगता था, लेकिन कुछ दिरों के बाद सब ठीक हो जाएगा बेटा, सही कह रहे है ममी जी, तुम अ जरूर सुनाओगा, केजी एफ फिल्म का डायलोग बला किसने सुनानी होगा, यह भगवान, कोई मेरी बेवी के सर से केजी एफ का बूत उतार दे, कुछ दिनों के बाद, नविया, सुमित आफिस चला क्या, एक काम करते हैं, हम दोनों मार्केट चलते हैं, मुझे कुछ श पिर सही है, बाद गई, चलिए न ममे जी, अब जानती है न, मुझे ऐसे रहना बहुत पसंद है, प्लीज, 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 ममे जी, आच्छ ठीक है, चलो, मार्केट में निर्मला जी को उनकीक सहली मिलती है, अरे निर्मला, यह तुम किसे साथ में लेकर घूम रही हो, लगता है फिल्म का हीरो निकल कर तुम्हारे साथ आ गया है, मिरी बहन क्या बताओं, यह फिल्म का हीरो नहीं है, अच्छा, यह तुम्हारा बेजा होगा, बहुत दिनों से देखा नहीं न, इसलिए पैचान नहीं पाई मैं, अरे नहीं नहीं मेरी पूरी बात तो सुनो, ये मेरी बहु है नविया। है? लेकिन दिखने में तो ये बिल्कुल KGF के अक्टर की तरह नजर आ रही है। हाँ, वो क्या है ना, इसे इसी तरह रहना पसंद है। क्या बात है पफु शेहर में इस तरह खूम रही हो। तो मैं बिल्कुल भी आजीब नहीं लगता। लोग तुम्हारे बारे में क्या कहेंगे? अंडी जी ? जो शेहर में रहने आता है ना, वो उसके बारे में सिखता है। और जो राज करने आता है न, वो शेहर को अपने बारे में सिखाता है। और मैं इस शेहर को अपने बारे में सिखा रही हूँ। अरे, ऐसा ही कुछ तो KGF पिक्चर के हीरो ने भी बोला था न, अपनी फिल्म में। यह हुई न, बात, सही पैचाना आपने, KGF पिल्म के हीरो का इडायलोग है यह। निर्मला जी और नवया को मार्केट में शॉपिंग करते करते शाम हो जाती है। और शान को घर लोटते बग एक सुंसान सडक पर अचानक से एक चुप उनकी सामियां कर खड़ा हो जाता है। चुप चाप, अपना सारा रुप्या माल पैसा मुझे दे दो। क्यों दे दे पैसे? तुमने दिये क्या समान खरीने के लिए? ओई चुपकर, और इस तरह बहुरुप्या बन कर क्यों घूम रहा है? अरा घूम रहा नहीं, घूम रही है, बहु है ये मेरी। लगन देखने में तो तुम्हारा बेटा जासा लगता है। वासे कजबी का बेटा है, बड़ा हैंसम। अरा चुपकर, कहाना बेटा नहीं बहु है मेरी, बहु है। अच्छा ठीक है, तो ऐसे कहता हूँ, तुम्हारी बहु बहुत हैंसम है। ओई मिस्टर चौर, ज्यादा बाते बनाने की जरुवत नहीं है। चुपक जाब यहां से निकलो, तो मैं कुछ नहीं मिलने वाला। असी बाता, एक मिनिट रुखो, ये देखो, मेरे हाथ में गान है ना गान। तुम दोनों का भेजा उड़ा दूगा। नविया लपक कर वो गान चौर से छीन लेती है। ट्रेगर पे उंगली रखने वाला हर कोई शूटर नहीं होता और उनकी आकात। उनको जाने वालों के अलावा और कोई समझ नहीं सकता। क्या बोले रहा, ये लाइन तो मैंने गई सुना है। आरा सुना होगा, जरूर सुना होगा। क्योंकि KGF फिल्म तो सब ने देखी है न, मेरे बहु तो दिन में चार-चार बार देखती है। उसे कडायलों कही है। ओरो वाट की जी, बहुत कमाल की है आपके बहु। चलता फिरता KGF का आक्टर ही लगती है। एक काम करों, अब तुम यहां से चलते फिरते बहुए। वहना तुम्हारी ये जो नकली गना न, इसी से नकली गोली चला कर तुम्हारा नकली भेजा उडा दूंगे। चोड डर के मारे वहां से भाग जाता है। कुछ दिनों की बार, एक दिन सुमित नवया से कहता है। नवया, मेरे कुछ दोस्तों ने शेहर के बार जो बड़ा सा गार्डन है न, वहां पर Get Together का प्लान बनाया है। तुम भी सही वक्त पर रेडी हो जाना, हम भी चलेंगे। रेडी होने में तो मैं माहिर हूँ, और आप तो जानती है न, मैं कैसे रेडी होती हूँ। नवया, प्लीज, इस बार मेरे बीवी की तरह बन कर तयार हो जाना। KGF का एक्टर फिर कभी बन लेना। ना, सुमी, मैं तुम्हारे दोस्तों से पहली बार मिल रही हूँ। मैं अपना असली हुनर तो दिखाऊंगे न, उन्हें। ताकि उन्हें भी पता चले कि तुम्हारी बीवी बीवी नहीं। तकि एक बहुत फिमस फिल्म का स्टार है। स्टार। तुम्हारी जित के आगे मेरी कहां चलने वाली है। और फिर सुमित अपनी बीवी को लेकर अपने दोस्तों के पास पहुंचता है। यह है मेरी पत्नी नव्या। अरे, मुझे तो लगा यह तुम्हारा कोई नया दोस्त है। हाँ, मैं भी बहुत देर से सोच रहा था कि सुमित का नया दोस्त तो बड़ा हंसम है। आप लोगों को गलत फैमी हुई है। मैंनका दोस्त थी, मलखीन की बीवी हूँ। अगर आप बीवी हैं तो बीवी के तरह क्यों नहीं रहती। आपको देखकर तो ऐसा लगता है जैसे सुमित अपनी किसी कॉलेज की फ्रेंड को लेकर गुम रहा है। अब क्या बताओ यार। तुम लोग ही समझाने की कुशिश करो। मेरी तो कोई बात नहीं सुनती। अरे बाबी जी ये तो बहुत बुरी बात है। हमारे दोस्त को तो बीबी के साथ रहने की फेलिंग ही नहीं आती होगी। अरे बाबी जी क्या कमाल का डैलूंग बारा है। मसा आ गया। आप तो एक्टिंग भी बहुत अच्छी करती है। हाँ लेकिन बस एक ही इंसान के एक्टिंग करती है मेरी बीबी। के जी एफ के ही रोगी। और उसी की तरह रूप बदल बदल कर भूंती रहती है। यार सुमी तेरे तो मज़े हैं। चलता फिरता सिनेमा हौल तेरे संग चलता है। पिटा मेरे कितने मज़े हैं और कितने नहीं ये तो मुझे ही मालूव है। ऐसा क्यों कह रहा है यार। सारा दिन डायलोग सुने को मिलते हैं। और बीवी एक हैंसम दोस्त की तरह नजर आती है और क्या जी है। क्या बताओं भाई। कई बार रात को सोते वक्त जेव में नकली गन रखकर सोती है। और फिर जटके से मेरे सर पर गन तान के KGF के टायलोग मारती है। उस वक्त मेरी क्या आलत होती होगी। ये तो मैं ही समच सकता हूँ न। सुमित की बात सुनकर उसके सारे दोस्त जोर-जोर से हसने लगते हैं।